यूपी की योगी सरकार की कैबनेट मंतरी डक्टर रीता बॉगणा जोशी इलाहबा सीट से बीजेपी के टिकट पर चुनाव मैदान में हैं मैदान में निकलने से पहले वो पहुंची है शक्तिपीट माललेता देवी मंदिर में यहां उन्होंने पूजा अरचना की है मातारानी का अशिरवाद लिया है दिदी ये बताईए कि इस कितना जरूरी मानती है जंता के आशिरवाद से पहले देवी मा के आशिरवाद देखे हम लोग सब एश्वर में विश्वास करते हैं और कोई भी ऊश्वर काम करने से पूर हमेशा ही इश्वर की अराधना करते हुँ उनका आशिरबाद लेते हैं यह मैं हर चुनाओं से पहले करती हूं काउंटिंग के पहले भी जाती हूं तो ललता देवी की बादमानता है और मैं पिछले 20 साल से यहां हर नौरातर में आती हूँ तो इसलिए आज यहीं से मैं अपना रिव्यू सर्वे शुरू करूँगी शेत्रगा सीट पर क्या समहना है अपने लिए आप देख रही है अब बहुत अच्छी जीत हो रही है जनता ने मन बना लिया कि मोदी जो को फिर प्रदान मंतरी बनाना है और भगुणा की बेटी को जिताना है तो इस दोनों ही फैक्टर्स बहुत महत्पूर्ण भूमिका निबार है लेकिन एक तरफ समाजवादी पार्टी और बीस्पी का मजबूत जाती आधार है दूसरी तरफ प्रियंका गांधी का ग्लैमर है कांग्रेस के भी कैंडिडेट है किस से मुकाबला मानने है कोई मुकाबला नहीं है सब कुछ ध्वस्त हो जाएगा मोधी जी के कारी शहली के सम जानी है कि उन्हें लोग फिर से नाच चुन रहे हैं बहुतायत में लोग कोई समी करनी जानते हैं कि जो भी गडबंदन बन रहे हैं उसकी नियत केवल मुदी अटाओ और जनता चे कहती है मुदी रखो तो कोई असर नहीं होगा हम बहुत सुरक्षित हैं और बहुत अच् संत्री मुदी के नाम के सहारे उनको काम्याबी हासिल होगी केमरमेन रोहिश्री वास्तों के साथ मोहिन एवीपी गंगा प्रयाग राज